अपनी बात की शुरुवात एक वेद वाक्य के साथ करना चाहता हूँ कुरुतम में दक्षिने हस्ते, जयो में सव्याहित हूँ इस बात को भारत के संदर्ब में देखें तो बहुत सीधा साधा अर्थ यही है हमारे देश ने एक तरफ करते वका पालन किया, तो दूसरी तरफ उसे बड़ी सफलता भी मिली कल 21 अक्तुबर को भारत ने वन बिलियन सो करोड वैक्सिन डोज का कठीन लेकिन असाधारन लक्ष प्राप्त किया है, इस उपलब्दी के पीछे एक सो तीस करोड देश वासियों की करतव्य शक्ति लगी है, इसलिए यह सफलता भारत की सफलता है, हर देश वासी की सफलता है, मैं इसके लिए सभी देश वासियों को रदय से बधाई देता हूं, साथियों, सो करोड व्यक्सिन दोच ये केवल एक आंकड़ा नहीं है, ये देश के सामर्थ का पतिविम्ब है, इतिहास के नए अध्याय की रचना है, ये उस नए भारत की तस्वीर है, जो कठीन लक्ष निर्धारित कर उन्हें हासिल करना जानता है, ये उस नए भारत की तस्वीर है, जो अपने संकल्पों की सिद्धी के लिए परिश्रम की पराकाष्ठा करता है, साथियों, आज कई लोग भारत के वैक्सिनेशन प्रोग्रेम की तुन्ना दुनिया के दूसरे देशों से कर रहे हैं, भारत ने जिस तेजी से सो करोड का वन बिलियन का आकड़ा पार किया है, उसकी सराना भी हो रही है, लेकिन इस विश्ट्रेशन में एक बात अक्सर छूड जाती है, कि हमने ये शुरुवात कहां से किये हैं, दुनिया के दूसरे बड़े देशों के लिए वैक्सिन पर रिसर्च करना, वैक्सिन खोजना, इसमें दस्रकों से उनकी महारत हैं, एक्स्परटाइज थी, भारत अधिक तक इन देशों की बनाई वैक्सिनेशन पर ही निरफर रहता था, हम भार से मंगवाते थे, इसी वज़े से जब सो साल की सबसे बड़ी महामारी आई, तो भारत पर सवाल उठने रगे, क्या भारत इस वैक्सिन महामारी से लड़ पाएगा, भारत दूसरे देशों से इतनी वैक्सिन खरेंदे का पैसा कहां से लाएगा, भारत को वैक्सिन कब मिलेगी, भारत के लोगों को वैक्सिन मिलेगी भी या नहीं, क्या भारत इतने लोगों को टीका लगा पाएगा कि महामारी को फैलने से रोख सकें, भांती भांती के सवाल थे, लेकिन आज ये सो करोड वैक्सिन डोज हर सवाल का जवाब दे रहा है, भारत ने अपने नागरिकों को सो करोड वैक्सिन डोज लगाई हैं, और वो भी मुक्त बिना पैसा लिए, साथियों, सो करोड वैक्सिन डोज का एक प्रभाव ये भी होगा, कि दुनिया अब भारत को कोरोना से जादा सुरक्षित मानेगी, एक फार्मा हप के रुप में भारत को दुनिया में जो स्विक्रूती मिली हुई है, उसे और मजबूती मिलेगी है, पूरा विश्व आज भारत की इस ताकत को देख रहा है, मैसूस कर रहा है, साथियों, भारत का वेक्सिनेर्शन अभ्यान, सबका साथ, सबका विकास, सबका विश्वास, और सबका प्रयास का सबसे जीवन उधारन है, कोरोना महामारी की सुरुवात में ये भी आशंकाय व्यक्त की जा रही थी, कि भारत जैसे लोक्तंत्र में इस महामारी से लड़ना बहुत मुश्किल होगा, भारत के लिए, भारत के लोगों के लिए ये भी कहा जा रहा था, कि इतना संयम, इतना अनुशातन यहां कैसे चलेगा, लेकिन हमारे लिए लोक्तंत्र का मतलब है सबका साथ, सबको साथ लेकर देश ने सबको वैक्सिन, मुक्त वैक्सिन का अभ्यान शुरु किया, गरीब, अमीर, गाव, शहर, दूर, सुजूर, देश का एकी मंत्र रहा, कि अगर बिमारी भेदभाव नहीं करती, तो वैक्सिन में भी भेदभाव नहीं हो सकता, इसलिए यह सुनिश्चित किया गया कि वैक्सिनेशन अभ्यान पर वी आईपी कल्चर हावी नहों, कोई कितने ही बड़े पत्पर क्यों न रहा हो, कितना ही धनी क्यों न रहा हो, उसे वैक्सिन सामान्य नागरिकों की तरह ही मिलेगी, साथियों, हमारे देश के लिए ये भी कहा जा रहा था, कि यहाँ ज़्यादातर लोग टीका लगवाने के लिए आएंगे ही नहीं, कि दुनिया के कई बड़े विक्सित देशों में, आज भी वैक्सिन हेजिटेंसी एक बड़ी चुनोती बन गई है, लेकिन भारत के लोगों ने सौ करोड वैक्सिन डोड लेकर ऐसे लोगों को निरुत्तर कर दिया है, साथियों, किसी अभियान में, जब सबका प्रयास जुड़ जाता है, तो परणाम अदभूत ही होते हैं, हमने महामारी के खलाब देश की लड़ाई में, जन भागीदार को अपनी पहली ताकत बनाया, फर्स्ट लाइन अफ डिफेंस बनाया, देश ने अपनी एक जुड़ता को उर्जा देने के लिए, ताली थाली बजाई, दीए जलाए, तब कुछ लोगों ने कहा था, कि क्या इससे बिमारी भाग जाएगी, लेकिन हम सभी को उसमें देश की एकता दिखी, सामोहिक शक्ति का जांगरण दिखा, इसी ताकत ने कोवीड वेक्सिनेशन में, आज देश को इतने कम समय में सो करोड तक पहुँचाया है, कितनी ही बार हमारे देश ने एक दिन में एक करोड टीका करन का अंकड़ा पार किया है, ये बहुत बड़ा सामर्त है, प्रबंद का उशल है, टेक्नलोजी का बहतरी निस्तमान है, जो आज बड़े बड़े देशों के पास भी नहीं है, साथियों, भारत का पूरा वैक्सिनेशन प्रोग्राम विज्ञान की कोख में जन्मा है, वैज्ञानिक आधारों पर पन्पा है, और वैज्ञानिक तरीकों से चारों दिशाओं में पहुचा है, हम सभी के लिए गर्व करने की बात हैं, कि भारत का पूरा वैक्सिनेशन प्रोग्राम, साइन्स बॉन, साइन्स डिवन और साइन्स बेज रहा है, वैक्सिन बनने से पहले और वैक्सिन लगने तक इस पूरे अभ्यान में हर जगह साइन्स और साइन्टिविक एप्रोच शामिल रही है, हमारे सामने चुनवती मैनुफेक्टरिंग को लेकर भी थी, प्रोड़क्शन को स्केल अप करने की भी थी, इतना बड़ा देश, इतनी बड़ी आबादी, उसके बाद अलग अलग राज्यों में, दूर दराज इलाकों में, समय से वैक्शिन पहुंचाना, ये भी किसी भागी रदकारे से कम नहीं था, लेकिन बैज्यानित तौर तरीकों और नए नए इनोवेशन से, देश ने इस चुनोतियों के समाधान तला से, और साधान स्पीड से, सउसाधनों को बढ़ाया गया, किस राज्य को कितनी वैक्शिन कब मिलनी चाहिए, किस इलाके में कितनी वैक्शिन पहुंचनी चाहिए, इसके लिए भी वैज्यानिक फर्मिले के तहरे काम हुआ, हमारे देश ने कोविन प्रेटफॉर्म की जो व्यवस्था बनाई है, वो भी विश्व में आकर्शन का केंद्र हैं, भारत में बने कोविन प्रेटफॉर्म ने, न केवल आम लोगों को सहलियत दी, बलकि हमारे मेडिकल स्टाप के काम को भी आसान बनाया, साथ ही ओ, आज चारो तरफ एक विश्वास हैं, उत्सा हैं, उमंग हैं, समाज से लेकर, एकोनामी, हम हर तप्रे पर देखें हैं, आप्टिमिजम, आप्टिमिजम, आप्टिमिजम ही नज़ा आता हैं, एक्सपर्ट्स और देश-विदेश की अनेक एजन्सीज, भारत की अर्थिवबस्ता को लेकर, बहुत सकारात्मग हैं, आज भारतिय कंपनियों में, न सिर्फ रिकॉर्ड इन्वेस्ट्मेंट आ रहा है, बल्कि युवाओं के लिए, रोजगार के नए आउसर भी बन रहे हैं, स्टार्ट अप्स में, रिकॉर्ड इन्वेस्ट्मेंट के साथ ही, रिकॉर्ड स्टार्ट अप्स युनिकॉर्ण बन रहे हैं, हाउसिंग सेक्टर में भी नई उर्जा दिख रही हैं, पिछले महिनों में किये गए, कई सारे रिफॉर्म्स, कई सारे इनिशेटिव, गती शक्ती से लेकर नई ड्रॉन पॉलिसी तक, भारत की अर्थववस्ता को और तेजी से आगे बढ़ाने में बड़ी भुमी का निभाएंगे, कोरुना काल में किसी छेत्र ने हमारी अर्थववस्ता को मजबूती से संभाले रखा, आज रिकॉर्ड लिवल पर अनाज की सरकारी खरीद हो रही है, किसानों के बैंक खातों में सीधे पैसे जा रहे हैं, वैक्षिन के बढ़ते हुए कबरेज के साथ साथ, आर्थिक सामाजिक गतिवीदिया हो, खेल जगत हो, टुरिजम हो, एंटरेटेन्मेंट हो, सब तरफ सकारात्म गतिवीदियां तेज हो रही हैं, आने वाले त्योहरों का मौसम, इससे और गति देगा, और शक्ति देगा, साथ क्यों, एक जमाना था, जब मेडिन ये कंट्री, मेडिन भो कंट्री, इसी का बोलवाला था, बहुत क्रेज हुआ करता था, लिकिन आज हर देश वासी, ये साथ-शाथ अनुभव कर रहा है, कि मेडिन ये इंडिया की ताकत बहुत बड़ी होती है, और इसलिए, आज मैं आपसे फिर ये कहूंगा, कि मैं हर छोटी सी छोटी चीज, जो मेडिन इंडिया हो, जिसे बनाने में, किसी भारत वासी का पसीना वहा हो, उसे खरीदने पर जोड देना चाहिए, और ये सब के प्रयास से ही संभव होगा, जैसे स्वच्छ भारत अभ्यान, एक जन अंदोलन है, वैसे ही, भारत में बनी चीज खरीदना, भारतियों द्वारा बनाई चीज खरीदना, भोकल फोर लोकल, ये हमें ब्यहवार में लाना ही होगा, और मुझे विश्वास है, सब के प्रयास से, हम ये भी करके रहेंगे, आप याद करिए, पिछली दिवाली, हर किसी के मन मस्तिश्क में, एक तनाव था, लेकिन इस दिवाली, सो करोड वैक्सिन डोज के कारण, एक विश्वास का भाव है, अगर मेरे देश की वैक्सिन, मुझे सुरक्षा दे सकती हैं, तो मेरे देश का उत्पानन, मेरे देश में बने सामान, मेरी दिवाली, और भी भव्य बना सकते हैं, दिवाली के दौरान, विक्री की एक तरफ, और बाती साल की विक्री, एक तरफ होती है, हमारी यहाँ दिवाली के समाएं, तोहारों के समाएं, विक्री एक दम बढ़ जाती हैं, सौ करोड वैक्सिन डोज, हमारे छोटे-छोटे दुकान दारों, हमारे छोटे-छोटे उद्धेमियों, हमारे रेहडी पट्रिर वाले भाईयों मेहनों, सभी के लिए आशा की किरन बन कर आईये हैं, साथियों, आज हमारे सामने, अमरत महोटसव के संकल्ब है, तो ऐसे में, हमारी यह सभलता, हमें एक नया आत्म विस्वाद दिलाती हैं, हम आज कह सकते हैं, कि देश बड़े लक्ष तय करना, और उसे हसिल करना बख्खु भी जानता है, लेकिन इसके लिए, हमें सतत सावधान रहने की जरुवत है, हमें लापरवा नहीं होना है, कवज कितना ही उत्तम हो, कवज कितना ही आधुनिक हो, कवज से सुरुच्षा की पूरी गारंटी हो, तो भी जब तक युद्ध चल रहा है, हथियार नहीं डाले जाते, मेरा आग्रह है कि हमें अपने त्यौहारों को पूरी सतर्फ़ता के साथ ही मनाना है, और जहां तक मास्क का सवाल है, कभी कभी जड़ा, लेकिन अब तो डिजाइन की दुनिया भी मास्क में प्रवेश्च चुकी है, मेरा इतना ही कहना है, जैसे हमें जूते पहन करके ही बार जाने के आदर लग गई है न, बस वैसे ही मास्क को भी एक सहज स्वभाव बनाना ही होगा, जिनको अभी तक वैक्सिन नहीं लगी है, वो इसे सरवोच्च प्राथफिक्ता दें, जिने वैक्सिन लग गई है, वो दूसरों को प्रेरित करें, मुझे पूरा भरोसा है कि हम सब मिलकर प्रयास करेंगे, तो कोरोना को और जल्द हरा पाएंगे, आप सभी को आने वाले त्योवारों की एक बार, फिर बहुत बहुत शुप्रामनाएं, बहुत बहुत धन्यवाद,